हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel 3X Medical Classes में। फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में हम लोग सॉल्व करेंगे टेस्ट नंबर 28, जो कि मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चनों से रिलेटेड होगा। ओके, ये सभी क्वेश्चन फ्रेंड्स आने वाले सभी नर्सिंग एग्जामों के लिए बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसलिए आप लोग ध्यान से हर एक क्वेश्चन को देखें और फ्रेंड्स वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। फ्रेंड्स सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सेम क्वेश्चन रिपीट होकर आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ओके, क्योंकि ये सभी क्वेश्चन पिछले साल नर्सिंग एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। ओके फ्रेंड्स, ये जो क्वेश्चन पेपर है ये स्पेशल रूप से kgmu का जो एग्जाम होने वाला है उसके लिए है। ठीक है, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखते रहे। ओके फ्रेंड्स, क्वेश्चन केवल इंग्लिश लैंग्वेज में है, मैं ट्रांसलेट करके आपको हिंदी में भी बताऊंगा, इसलिए आप लोग को, लोगों को घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। Okay, if B R I D G E यानी bridge in is written as E U L G J H in a certain code, यानी एक निश्चित भाषा में निश्चित कोड में यदि ब्रिज को यानी B R I D G E को E U L G J H के रूप में लिखा जाता है तो how will fruit be written in that code, तो उसी कोड लैंग्वेज में फ्रूट यानी F R I U T को कैसे लिखा जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस टाइप के क्वेश्चंस को या रीजनिंग को सॉल्व करने के लिए आपको जो सबसे पहले दिया हुआ है उसमें आप एक निश्चित संबंध देखें कि कैसे bridge E U L G J H से रिलेटेड है, वही सेम संबंध आप F R I U T में लगाएंगे तो आपका विकल्पों में से राइट आंसर गेस हो जाएगा। ठीक है, क्लियर। सिंपल सा क्वेश्चन है। सबसे पहले हम इस टाइप के क्वेश्चनों को सॉल्व करने के लिए बी आर जो दिया हुआ है कोड उसको लिखते हैं। ठीक है, जी डी जी ई, ठीक है, ये कोड दिया हुआ है, इसको क्या लिखा गया है, E U L G J N H, ठीक है, ये लिखा हुआ है। ठीक है, बी का ई से संबंध, आर का यू से, आई का एल से, डी का जी से, जी का जे से और ई का एच से क्या संबंध है, वही सेम संबंध हम फ्रूट में अप्लाई करेंगे और राइट आंसर विकल्पों में से आ जाएगा। ठीक है, तो अब हम बी के कितने अक्षर के बाद में ई आता है ये देखेंगे। ठीक है, बी के बाद सी, इसके बाद डी, then after ई, यानी तीन अक्षर के बाद बी के तीन अक्षर के बाद ई आया है, तो प्लस तीन अगर अक्षर करेंगे तो ई आया है। इसके बाद आर पे हम यू का संबंध देखेंगे। ठीक है, आर का यू से क्या संबंध है वो देखेंगे। ठीक है, तो आर के कितने अक्षर के बाद यू आएगा, आर के बाद एस आता है, टी आता है, उसके बाद यू आता है, यानी प्लस थ्री इधर भी हुआ है। नेक्स्ट आई का एल से, आई के बाद J K then after L, यानी प्लस थ्री इधर भी हुआ है, यानी तीन तीन अक्षरों का प्लस करते जाओ तो हमारा जो सीरीज है वो आता जाएगा, ठीक है। तीन चार आप करके देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि क्या इसमें लॉजिक लगा हुआ है, ठीक है। तो यानी प्लस थ्री का लॉजिक लगा हुआ है। अब एक इसमें से स्पेशल ट्रिक है, ठीक है, एफ आर आई यू टी को क्या लिखा जाएगा, F R I U T को क्या लिखा जाएगा उसी कोड लैंग्वेज में। तो जो अक्षर रिपीट हो रहे हैं ऊपर वाले कोड में, ठीक है, उनको तो आप जैसे के तैसे उससे छांट कर भी लिख सकते हैं। जैसे आर, आर को यू लिखा गया है, इसको देखने की ज़रूरत नहीं है, आप यू लिख लो। इसके बाद आई, आई को एल लिखा गया है तो इसको भी आप एल लिख सकते हो, ठीक है, इसको आप छांटने की कोई ज़रूरत नहीं। इसके बाद और कोई यूज हुआ है क्या ऊपर, नहीं हुआ है। तो इसमें एफ में तीन अक्षर आप प्लस करो, एफ के बाद जी एच आई, एफ के बाद अगर उसमें तीन प्लस करोगे तो आई आ जाएगा, तो आई यू एल ये तीन आ गए। इसके बाद यू में तीन अक्षर आप प्लस करोगे तो क्या आएगा, यू में तीन अक्षर प्लस करोगे तो आएगा एक्स, ठीक है, यू वी डब्ल्यू के बाद एक्स आता है, ठीक है। टी में, टी में तीन अक्षर आप प्लस करोगे तो क्या आएगा, टी के बाद you we के बाद डब्ल्यू, ठीक है, डब्ल्यू आएगा, ओके। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। जो अक्षर आपको इस कोड से मिले वो आपने जैसे के तैसे छांट के रख लिए एग्जैक्टली, उसके बाद जो नहीं मिले तो उसमें आपने लॉजिक लगा लिया जो लॉजिक सेम सीरीज पर लग रहा था। तो इसके लिए I U L X W ये राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी पे ये राइट आंसर है, I U L X W, ठीक है। इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन नंबर बी राइट हो गया, ठीक है। आप लोगों को इसमें कोई प्रॉब्लम हुई नहीं होगी, ठीक है। अगर हुई है तो नेक्स्ट सेम रीजनिंग का एक और क्वेश्चन है, वो आप अगर सॉल्व करेंगे तो इस टाइप के क्वेश्चन अगर एग्जाम में आपसे पूछे जाएंगे तो जरूर सॉल्व कर लेंगे, ठीक है, क्लियर, ओके। एक क्वेश्चन हो गया, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, ये भी लगभग सेम टाइप का क्वेश्चन है, okay. In a certain code, एक निश्चित कोड भाषा में डीओजी यानी dog is written as G R J, क्या लिखा गया है डॉग को, G R G R J. Then how will cat be written in that code, उसी कोड भाषा में कैट को क्या लिखा जाएगा। तो सबसे पहले डॉग आप लिख लें, जैसे कि ऊपर वाले क्वेश्चन में किया था, लिख लिया। इसके बाद इसको लिखा गया है जी आर जे, ठीक है। इसका इससे संबंध निकाल लेते हैं। तो डी के कितने अक्षर के बाद जी आता है, डी ई एफ जी, यानी प्लस थ्री, यानी तीन अक्षर के बाद आएगा, ठीक है। किसी किसी रीजनिंग में हर एक अक्षर में बदलेगा, ठीक है, कभी-कभी नहीं बदलता है, लेकिन ये जो आपसे नर्सिंग एग्जामों में पूछे जाएंगे वो सिंपल क्वेश्चन होंगे, ज़्यादा टफ नहीं होंगे। एसएससी वगैरह में टफ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। ओ के कितने अक्षर के बाद आर आता है, ठीक है, प्लस तीन, ठीक है। ओ के बाद P Q then after R आता है, ठीक है, प्लस तीन। जी के कितने अक्षर के बाद जे आता है, प्लस तीन, ठीक है, ठीक है। तो इसी प्रकार से कैट को उसी कोड भाषा में प्लस तीन तीन करके आप लिख सकते हैं। अब हमने ऊपर के क्वेश्चन में बताया था अगर ये बड़ी सीरीज आपको देता तो कुछ अक्षर रिपीट हो जाते तो आप डायरेक्ट छांट कर भी लिख सकते थे, लेकिन इसमें नहीं हुआ ऐसा, तो आप प्लस तीन प्लस तीन इसमें कर दीजिए, प्लस थ्री, सी में प्लस थ्री करोगे, सी के बाद डी ई के बाद एफ आएगा, ठीक है। सी में अगर प्लस तीन करोगे तो एफ आएगा, ए में प्लस थ्री करोगे, ए के बाद बी, सी के बाद डी, ठीक है, एफ डी। टी में अगर प्लस थ्री करोगे तो क्या आएगा, टी में, टी में अगर प्लस थ्री करोगे तो डब्ल्यू आएगा, ठीक है, डब्ल्यू। तो एफ डी और डब्ल्यू इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा। किस विकल्प में है F D W, F D W option number C पर है, ठीक है। इसी टाइप से क्वेश्चन आपसे kgmu के एग्जाम में पूछे जाएंगे, कोई टफ क्वेश्चन नहीं होंगे, आप लोगों को परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। सिंपल सिंपल क्वेश्चन होंगे, ओके। मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे जो पढ़ाए हुए स्टूडेंट हैं सभी क्वेश्चंस राइट करके आएंगे, ठीक है, क्योंकि मैं मेहनत करके आप लोगों के लिए स्पेशल ये क्वेश्चन पिछले साल kgmu के एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है, ठीक है। फ्रेंड्स, तीसरा क्वेश्चन है choose the correct alternatives to complete the following series. Correct alterne-, alternative word आपको चूज करना है, गेस करना है, अनुमान लगाना है कि ये सीरीज आपकी कंप्लीट हो जाए, ठीक है। ऐसे अल्टरनेटिव्स को चूज करना है आप लोगों से, आप लोगों को विकल्प में से, जिससे ये सीरीज कंप्लीट हो जाए। तो सीरीज क्या है, ए है, ठीक है, फिर एक डैश है, इसके बाद बी है, फिर ए है, फिर एक डैश है, बी है, फिर डैश है, फिर बी है, फिर डैश है, फिर ए है, फिर डैश है, फिर बी है। तो ऐसा क्या हम लॉजिक लगाएं, इस विकल्पों में से छांट कर क्या ऐसे लॉजिक लगाएं जिससे सेम अक्षर एक निश्चित अंतराल के बाद रिपीट हों, ठीक है, सेम अक्षर लगभग एक निश्चित अंतराल के बाद रिपीट हों, ठीक है।
तो फ्रेंड्स, इस टाइप के क्वेश्चंस को अगर आपसे एग्जाम में पूछे जाए तो आपको पहले देखना है, ठीक है, पहले यहाँ पर ए है के बाद बी है, ठीक है, फिर ए है, फिर बी है, ठीक है। तो ए हर तीन अक्षरों के बाद ए देखा रिपीट हो रहा है, ठीक है। ए के बाद ये ए आया, दो अक्षर छोड़कर ए आ गया, ठीक है, दो अक्षर छोड़कर क्या आया, ए आ गया, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ पर भी दो अक्षर, एक ये डैश वाला और एक ये यहाँ पर भी ए लिख दें, ठीक है, ठीक है। फिर इसके दो अक्षर बाद आप देखें तो ए रिपीट होगा, तो ए की जो सीरीज है वो लगभग कंप्लीट हो गई, ठीक है, ए ए ए, ठीक है। अब आप ये देखें कि कौन सा लॉजिक लगाएं, तो ये जो सबके लास्ट जो अक्षर हैं वो बी हैं, ठीक है, बी है, इसका फर्स्ट अक्षर बी है, ठीक है। तो फर्स्ट अक्षर अगर इसका बी है तो यहाँ पर भी फर्स्ट अक्षर बी आएगा, ठीक है, यहाँ पर भी फर्स्ट बी हो जाएगा क्योंकि इसका भी फर्स्ट बी है, इसका लास्ट बी था, इसका लास्ट बी था, उसी के हिसाब से इसका भी लास्ट बी हो जाएगा और इसका फर्स्ट बी हो जाएगा। तो सीरीज क्या हो जाएगी, A double B, A double B, A double B, फिर ए डबल बी, ठीक है। इस टाइप से एक सीरीज हो जाएगी। सीरीज क्या हो जाएगी, A double B, A double B, ठीक है। तो आपने क्या क्या भरा, ए के बाद इसमें बी भरा, ठीक है, ये डैश वाला है, ठीक है। फिर बी और ए क्वेश्चन में दिए हैं, ये ऊपर सीरीज से लिख रहा हूँ, ठीक है, ये डैश वाला बी है। फिर ए के बाद डबल बी, तो ए डबल बी, ठीक है। तो इसमें ये इतना हो गया, ये शुरुआत के ये तीन हो गए, ए डबल बी ये नेक्स्ट तीन हो गए, इसमें आपने ये बीच वाला भरा हुआ है, फिर A double B, A double B, ठीक है, ए डबल बी और लास्ट में भी ए डबल बी, ओके। तो आपके डैश डैश वाले कौन कौन से अक्षर हो जाएंगे वो आप गेस कर लें, डैश डैश जहाँ जहाँ पर है वो आप गेस करें। ए के बाद डैश था, ये बी पे डैश हो गया तो बी यहाँ पे लिख लें, ठीक है। इसके बाद ए के बाद बी पे डैश था तो यहाँ पे भी बी लिख लें, ठीक है। फिर, फिर कहाँ पे डैश था, इसके बाद दो हो गए, दो क्लियर हो गए, ठीक है। इसके बाद ए पे डैश था, ए पे डैश तो ए लिख लें, ठीक है, ए पे डैश था, ए लिख लिए। उसके बाद ये इस बी पे डैश था, ठीक है, ए से पहले वाली बी पे और ये बीच वाली बी पे, तो दो बी लिख लें, ठीक है। तो double B A double B, ये किस ऑप्शन में लिखा हुआ है वो आप देख लें।
B double B double B A double B. Option number D questions के लिए राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये अगर आप भरेंगे, ऑप्शन नंबर डी अगर भरेंगे तो आपकी ये जो सीरीज है, श्रृंखला है, वो कंप्लीट हो जाएगी, एक निश्चित रीजनिंग लगने लगेगी, ठीक है, क्योंकि ए डबल बी, फिर इसके बाद ए डबल बी, फिर ए डबल बी, फिर ए डबल बी, इस टाइप से रीजनिंग कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। अगर समझ में आया तो ठीक है, नहीं आया तो नेक्स्ट एक और क्वेश्चन इसी टाइप का है, आपको वो सॉल्व करेंगे तो और थोड़ा सा क्लियर होगा। इसी टाइप के 10-20 क्वेश्चन करेंगे तो एग्जाम में एकदम क्लियर आपको हो जाएंगे, ठीक है। देखो इसमें हमने लिख भी दिया था, after putting double B A double B in a given series it become A double B A double B A double B A double B, ठीक है। ये सीरीज बन जाएगी, यानी एक इसमें निश्चित रीजनिंग लगने लगेगी, एक निश्चित लॉजिक लगने लगेगा। Okay, this make a simple repetitive pattern of one A followed by two B. इसमें क्या है, एक निश्चित पैटर्न बनने लगा है, एक ए उसके बाद लगातार दो बी, एक ए फिर लगातार दो बी, एक ए लगातार दो बी, एक ए लगातार दो बी, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन पिछले साल kgmu के एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन हैं। ओके, सेम क्वेश्चन है ऑप्शन नंबर, अ, क्वेश्चन नंबर 4 में, ठीक है। सेम उसी टाइप का, अ, आपको एक सीरीज दी है, उसको कंप्लीट करना है, ठीक है। एक निश्चित लॉजिक लगाएंगे और वो सीरीज अगर आप के पास टाइम है, एग्जाम में आपके क्वेश्चन हो गए हैं, टाइम बचा है, तो सभी विकल्प आप एक एक करके रख लें। अगर नहीं है टाइम तो क्या करें, आप अपने माइंड से थोड़ा सा सोचें कि क्या उस पर आ जाएगा, ठीक है, क्या आएगा, तो सीरीज कंप्लीट हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर 4, ठीक है, इसकी जो सीरीज बनेगी वो बनेगी बी डबल ए, ठीक है, बी, इसमें भी एक डैश है, ठीक है, फिर बी डबल ए, ठीक है, बी डबल ए और बी डबल ए, ठीक है, इस टाइप से एक सीरीज बन जाएगी इसमें भी। तो बी ए तो दिया हुआ है, ठीक है, ए इसका एक, ये जो डैश है यहाँ पे एक ए आएगा, ठीक है, फिर बी डबल ए, ठीक है, तो फिर ए आएगा, ये एक ए हो गया जो डैश पे लिखा हुआ है, ठीक है, ये एक ए, एक ये ए, ठीक है, फिर बी है, फिर डबल ए, वो क्लियर है, फिर बी डबल ए, ये दोनों ए इधर आएंगे, ठीक है, यहाँ पर दो डैश होने चाहिए, ठीक है। तो चार ए अगर जिस भी उस पे होंगे ऑप्शन पे वो राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी पे चार ए हैं जो कि राइट आंसर हो गया है क्वेश्चन नंबर 4 का, ठीक है। अगर चारों हर जगह पे जहां जहां भी डैश हैं वहां पर आप ए लिख देंगे तो यहाँ पे डबल डैश है, ठीक है, ये बड़ा वाला डैश है, तो एक निश्चित कोड लैंग्वेज एक निश्चित रीजनिंग लगने लगेगी कि बी के बाद दो ए, हर बी के बाद दो ए, हर बी के बाद दो ए, हर बी के बाद दो ए, ठीक है। तो आपको ये जो लिखा था इससे आपको क्लियर हो जा हो जाता कि बी के बाद दो ए अगर आप लिख देंगे तो क्लियर हो जाएगा। तो इसी से हमने भी समझा था कि बी के बाद दो ए लिखे हैं, इसी प्रकार से सब में लिख दिया जाएगा बी के बाद दो ए, तो सीरीज कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। इसी से हमने समझा था, तो ये की पॉइंट हो गया, ये क्या हो गया, की पॉइंट हो गया इस सीरीज का। तो इसी प्रकार से की पॉइंट आपको ढूंढ लेने हैं, की पॉइंट हो गया। तो इसी की पॉइंट से हमने ये सीरीज़ को समझ लिया कि अगर हर जगह ए लिख दिया जाएगा तो सीरीज कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। अगर समझ आ गया तो कोई बात नहीं, नहीं आया तो सेम टाइप के क्वेश्चन भी एग्जाम में आपको रिपीट होंगे, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन पिछले साल एक kgmu के एग्जामों में पूछे गए क्वेश्चन। घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, मैं सारे क्वेश्चन करवाता रहूँगा, ठीक है। एग्जाम आते आते मैं इतने क्वेश्चन करवा दूंगा कि आपको क्वेश्चन ही मिल जाएंगे, सेम क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको एग्जाम में, ठीक है। After putting four time A in a given series it become B double A B double A B double A, यानी one B then after two A, ठीक है। एक रिपीटेड पैटर्न में एक बी और लगातार दो ए, ठीक है, तीन बार लिखे होंगे उस सीरीज में, तो सीरीज कंप्लीट हो जाएगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन भी रीजनिंग से रिलेटेड है, पिछले साल kgmu के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। कंप्लीट द सीरीज, इस सीरीज में जो भी क्वेश्चन मार्क है वहां पर आपको वैल्यू इस विकल्प से पुट करनी है तो कंप्लीट हो जाएगी ये सीरीज, ठीक है। तो इस सीरीज को आपको कंप्लीट करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव, रीजनिंग और मैथ के क्वेश्चन को समझने के लिए कुछ देर लगती है, इसलिए फ्रेंड्स वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप स्किप करके भी देख सकते हैं, ठीक है। अगर आप स्किप करके देखेंगे तो आपको अगर क्वेश्चन एग्जाम में रिपीट होगा तभी उसको सॉल्व कर पाएंगे, अगर रिपीट नहीं होगा तो आप उसे सॉल्व नहीं कर पाएंगे। ओके, तो इसलिए कोशिश करें, थोड़ा सा लंबा वीडियो है पर पूरा देख लें, ठीक है। सीरीज है वन के बाद फोर है, फिर ट्वेंटी सेवन है, फिर सिक्सटीन है, ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन मार्क है, फिर थर्टी सिक्स है, फिर थ्री फोर थ्री है। यानी क्या है सीरीज, इसमें ऐसे टाइप के क्वेश्चन जो होते हैं उसमें दो सीरीजें होती हैं। जो पहला वर्ड होता है वो तीसरे से रिलेटेड होता है और जो तीसरा होता है वो एक के बाद छोड़कर उससे रिलेटेड होगा, ठीक है। पहला तीसरे से, फिर तीसरा पांचवें से, फिर पांचवा सातवें से रिलेटेड होगा। इसी प्रकार से जो चौथा है, सॉरी दूसरा है वो चौथे से रिलेटेड होगा, जो चौथा है वो छठवें से रिलेटेड होगा, ठीक है, क्लियर।
और इसके बाद ऐसे नेक्स्ट सीरीज बनती रहेगी। तो आपको क्वेश्चन मार्क की वैल्यू पता करनी है, ज़्यादा लंबी सीरीज का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो इसमें आप पैटर्न देखेंगे, एक के बाद डायरेक्ट सत्ताईस हो गया, ठीक है, एक के बाद डायरेक्ट ट्वेंटी सेवन हो गया, फोर के बाद सिक्सटीन हो गया। तो इसमें अलग-अलग दो सीरीजें हैं। ये फ्रेंड्स इस पे लॉजिक होगा, एक तो एक की पावर कितनी भी आप करेंगे तो एक ही रहेगी, ठीक है, दो करें तीन करें। इसी प्रकार अगर तीन की पावर आप तीन करेंगे तो सत्ताईस होगा, यानी आठ में पावर थ्री हो जाएगी। और ये जो फोर लिखा है इसको फोर कैसे लिखेंगे, दो की पावर अगर आप दो लिखेंगे, टू की पावर टू तो फोर आ जाएगा। इसी प्रकार फोर की पावर टू लिखेंगे, ठीक है, तो सिक्सटीन आ जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से यानी सीरीज क्या हो जाएगी, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ऐसे इसमें लिखा हुआ है और इसमें पावर का खेल किया गया है। पहले एक की पावर तीन, यानी जो ऑड संख्या है उनमें पावर तीन कर दी गई है, ठीक है, ऑड में पावर तीन, ठीक है, इवन में पावर टू कर दी गई है, ठीक है, इवन में पावर टू कर दी गई है, तो ये सीरीज बन गई है। तो एक की पावर तीन करेंगे तो एक ही आ जाएगा, कोई बात नहीं। दो की पावर आप दो करेंगे तो आ जाएगा चार, ठीक है, दो की पावर दो करेंगे तो चार आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद तीन की पावर करेंगे तो सत्ताईस आ जाएगा, ठीक है, जो सीरीज आपकी मैच कर रहेगी इससे, ठीक है। सिक्सटीन, चार की पावर दो करेंगे यानी चार को दो बार गुणा करेंगे, फोर इंटू फोर करेंगे तो सिक्सटीन हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से क्वेश्चन मार्क की जगह पाँच की पावर तीन करनी पड़ेगी तो वन ट्वेंटी फाइव आएगा, ठीक है। पाँच की पावर, अगर पाँच को तीन बार आपस में गुणा करोगे तो वन ट्वेंटी फाइव आएगा, ठीक है। इसके बाद छः की पावर दो करोगे तो छत्तीस आ जाएगा। इसके बाद सात की पावर तीन करोगे तो थ्री फोर्टी थ्री आएगा। तो ये आपकी इस टाइप से सीरीज हो जाएगी। तो क्वेश्चन मार्क की जगह क्या वैल्यू आ जाएगी, फाइव की पावर थ्री, ठीक है, फाइव की पावर थ्री यानी one twenty five. One twenty five कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी पर है, तो यही आपके लिए राइट आंसर हो जाएगा। ये इस टाइप से अगर दस बीस क्वेश्चन आप सॉल्व करेंगे तो आपको पता चलने लगेगा एग्जैक्टली इसमें कौन सी रीजनिंग लगेगी, ठीक है। एग्जाम में आप देखते ही बता देंगे राइट आंसर, ठीक है। ये मैंने लिख दिया था, ठीक है। अगर कोई बच्चे पीडीएफ के लिए इच्छुक है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, पीडीएफ आपको मिल जाएंगी इन सभी क्वेश्चंस की, जीके के क्वेश्चंस की, करंट अफेयर्स की और रीजनिंग की। इस नंबर पर आप कांटेक्ट, कांटेक्ट करेंगे तो आपको पीडीएफ मिल जाएंगी, ओके।
जीके के क्वेश्चंस की, करंट अफेयर्स, रीजनिंग और मैथ के क्वेश्चनों की, ठीक है। kgmu के लिए और uppsc दोनों एग्जामों के लिए हमारे पास पीडीएफ मौजूद है नॉन ट्रेड सब्जेक्ट की, ठीक है, जिसकी आप बुक मिलनी बहुत मुश्किल होंगी मार्केट में, इसकी स्पेशल बुक आपको बहुत मुश्किल से मिलेंगी, बट मेरे पास पीडीएफ है जिसमें इनफ क्वेश्चन है कि आप एग्जाम में आपको वो क्वेश्चन क्लियर करवा सकते हैं exam. Okay, select the option to replace dash या question mark to maintain the pattern in given number. Same लगभग क्वेश्चन है, उसी टाइप का, उसी पैटर्न का क्वेश्चन है। एक सीरीज दी गई है, क्वेश्चन मार्क की आपको वैल्यू पता करनी है, ठीक है। सीरीज है 1 2 6 24, क्वेश्चन मार्क 7 27, यानी बढ़ते हुए क्रम पर एक सीरीज दी हुई है। क्वेश्चन नंबर 6 है ये, ठीक है। तो 1 के बाद 2 आया, 2 के बाद 6 आया, 6 के बाद 24, मतलब बहुत तेजी से सीरीज बढ़ रही है। तो इस पे लॉजिक क्या लग रहा है, 1 को अगर किसी के साथ आप मल्टीप्लाई करेंगे, मान लो 1 को 1 से मल्टीप्लाई करके 1 बना दिया गया, ठीक है, 1 को 1 से करेंगे तो 1 आ जाएगा। फिर क्या किया गया है, नेक्स्ट क्या किया गया है, 1 अब इंटू 2 किया गया है, ठीक है, तो आगा 2, 2 का 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 2 ही आ जाएगा। फिर 6 कैसे आया, 1 2 और 3 को गुणा करेंगे तो 6 आ जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से 1 2 3 और 4 का आप गुणा करेंगे तो 24 आएगा, ठीक है, ठीक है। 4 का 3 में करेंगे तो 12 आ जाएगा, 12 का 2 में करेंगे तो 24 आ जाएगा। 1 से 1 का किसी में भी कोई मल्टीप्लिकेशन कर दो तो कुछ नहीं होता है, ठीक है, चेंज वैल्यू नहीं होती है। इसी प्रकार से जो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू कैसे आएगी, 1 2 3 4 और 5, 4 तक हम कर चुके हैं लगातार, पांचवा करेंगे तो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू आएगी। इसी प्रकार आगे की भी सीरीज हम चेक कर लेंगे कि क्या ये लॉजिक सही काम कर रहा है। 1 2 3 4 5 और 6, अगर इसका मल्टीप्लाई आप करेंगे तो 720 आपको प्राप्त होगा, ठीक है, क्योंकि हमने करके देखा है इतना ही प्राप्त होता है। अगर इसका आप मल्टीप्लाई कर लें तो एक क्वेश्चन मार्क की वैल्यू प्राप्त हो जाएगी। तो 5 इंटू फोर करेंगे तो 20 आएगा, 20 में 3 से मल्टीप्लाई करोगे तो 60 आएगा और 60 में 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो 120 आ जाएगा, ठीक है, समझ गए, 120 इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्योंकि वीडियो लंबा हो रहा है, नहीं तो मैं कैलकुलेशन करके भी दिखा सकता था, ठीक है। ओके, 120 इस पे आएगा। सीरीज कैसे बनी, 1 का 1 पे मल्टीप्लाई, ठीक है, फिर नेक्स्ट 1 का 2 से मल्टीप्लाई, 1 2 3 का मल्टीप्लाई, 1 2 3 4 का मल्टीप्लाई, 1 2 3 4 5 का मल्टीप्लाई, फिर 1 2 3 फोर फाइव सिक्स का मल्टीप्लाई। इस टाइप से सीरीज बढ़ते हुए क्रम पर बनाई जा रही है, बन जा रही है, ठीक है। इस पर ये लॉजिक लग रहा था, वन ट्वेंटी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस टाइप से ये इसका सॉल्यूशन होगा, ठीक है, क्लियर। अगर किसी को पीडीएफ चाहिए तो आप ले सकते हैं, इससे आप समझ पाएंगे, इसलिए मैंने लिख दिया है सॉल्यूशन भी नीचे। Okay, from the option choose that set which is similar to given set. Given एक सेट दिया है, ऐसे ही आपको एक सेट चूज करना है जो इसी के सिमिलर हो। सेम जो लॉजिक इस पे लग रहा हो उसी सेम लॉजिक इस सेट पर भी लगे जो यहाँ पर एक सेट दिया है। तो इस सेट पे क्या लॉजिक है, अगली संख्या कैसे रिलेटेड है, दो से सात का रिलेशन, फिर तेरह का, सात का तेरह से, तो दो का सात से रिलेशन कैसे होगा, अगर आप इसमें प्लस फाइव ऐड करेंगे, ठीक है, दो में प्लस पाँच ऐड कर दो, पाँच इसमें जोड़ दो तो सात हो जाएगा, सात में कितने आप जोड़ दोगे तो तेरह हो जाएगा, प्लस सिक्स, ठीक है। तो इसी प्रकार प्लस पाँच पहले दो अंकों में, फिर नेक्स्ट दो में प्लस छः ऐड करके जो सीरीज बनेगी वही आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो तीन में पाँच ऐड करेंगे तो आप आठ हो जाएगा, लेकिन अगले में छः, आप आठ में छः ऐड करेंगे तो चौदह होना चाहिए था, जो चौबीस है, तो ये आपका रॉन्ग आंसर होगा। इसी प्रकार नेक्स्ट आप चेक करेंगे सात नंबर क्वेश्चन का, ठीक है, पाँच में पाँच ऐड करेंगे तो दस तो हो जाएगा, फिर उसमें छः ऐड करेंगे तो सोलह होना चाहिए जो कि पंद्रह है, ये भी आपका गलत हो जाएगा। इसी प्रकार तीन में आप पाँच ऐड करेंगे तो आठ हो जाएगा, प्लस उस पर आगे छः, आठ में छः ऐड करेंगे तो कितना होना चाहिए चौदह, जबकि बारह लिखा है, तो ये भी गलत हो गया। नेक्स्ट बचा तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि एक ही बचा है। पाँच में पाँच ऐड करेंगे तो दस हो जाएगा, फिर दस में छः ऐड करेंगे तो सोलह हो जाएगा, जो कि करेक्ट है, ठीक है, क्लियर। तो आपका ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सेम लॉजिक जो इस पे लगा वही सेम लॉजिक इस ऑप्शन पे भी लग, लग रहा है। पहले दो अक्षरों में पाँच ऐड किया गया, नेक्स्ट दो में छः ऐड किया गया। ओके, क्लियर, ठीक है। हिंट क्या था, first add five then after add six. Next reasoning का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट है, ठीक है। Find the missing term, missing term कहाँ पर है, ट्वेंटी नाइन के बाद है, ठीक है। बढ़ते हुए क्रम पर एक रीजनिंग का क्वेश्चन है, ठीक है। इस पे आप ढूंढें पहले कौन सी रीजनिंग लग, लगेगी, ठीक है। तो देखें आप, इन दो को अगर ऐड करें तो ये आएगा, दो आ जाएगा, ठीक है। अगर दो और पाँच को ऐड कर रहे हैं तो उन ट्वेंटी नाइन नहीं आ रहा है, तो इस पे फिर कौन सी रीजनिंग लगेगी, तो वन plus one equal to, ठीक है। इसके बाद ये फाइव कैसे आया, फाइव कैसे आएगा, फाइव आएगा फ्रेंड्स, ठीक है। वन प्लस वन करेंगे तो टू तो आ जाएगा, लेकिन टू के बाद ये फाइव कैसे आया, जो कि इस सीरीज से रिलेटेड भी होना चाहिए, ठीक है। One plus one equal to two आ जाएगा, ठीक है। फिर ये दो अक्षर ये जोड़ेंगे तो फाइव नहीं आएगा, थ्री आएगा। तो इसके लिए क्या हो जाएगा, अगर हम वन का स्क्वायर कर दें, इस वन का स्क्वायर कर दें तो इसमें कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा। वन का अगर दो बार गुणा करोगे तो वन ही रहेगा, इस वन का दो बार गुणा करोगे वन ही रहेगा, और ये इनको दोनों को जोड़ दोगे तो दो आ जाएगा। फिर इन दो को लो, एक वन को इसका स्क्वायर करो, फिर ये दो का स्क्वायर करो, ठीक है, इनको जोड़ो तो वन का स्क्वायर आप करेंगे तो वन रहेगा, दो का स्क्वायर करेंगे तो चार हो जाएगा, दोनों को जोड़ेंगे तो पाँच हो जाएगा। क्या रीजनिंग ऐसे लग रही है? हाँ, आप कोर्स लग रही है। पहले दो का स्क्वायर करके ऐड करने से तीसरा अंक प्राप्त हो जा रहा है, ठीक है। तो इसी प्रकार से अब दो का स्क्वायर करो, फिर क्या करो, पाँच का स्क्वायर करो, ठीक है। तो दो का स्क्वायर चार, पाँच का पच्चीस, पच्चीस और चार को जोड़ोगे तो उनतीस आ जाएगा। इसी प्रकार से नेक्स्ट जो अक्षर आएगा वो आएगा पाँच का स्क्वायर करोगे, फिर ट्वेंटी नाइन का स्क्वायर करोगे, ठीक है, इनको ऐड करोगे तो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू प्राप्त हो जाएगी, ठीक है। पाँच का स्क्वायर पच्चीस, ठीक है, प्लस इसका अगर ट्वेंटी नाइन का आप स्क्वायर करोगे, वीडियो लंबा हो रहा है, कैलकुलेशन कर लेना, ट्वेंटी नाइन को ट्वेंटी नाइन से गुणा करेंगे तो आपको four, sorry eight eight four one आएगा। इन दोनों को ऐड कर लो तो कितना प्राप्त हो जाएगा, एट डबल सिक्स, ठीक है। फाइव में एक ऐड करो सिक्स आ जाएगा, फोर में टू ऐड करोगे तो सिक्स आ जाएगा और एट ये है, तो एट डबल सिक्स कौन से ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा। ये इसमें लॉजिक लगेगा, ठीक है। इस टाइप के रीजनिंग के क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। हमने लिख भी दिया था, अगर कोई इच्छुक है पीडीएफ के लिए तो उसके लिए लिखा हुआ है, ठीक है। पहले दो का स्क्वायर करके ऐड किया गया है, फिर नेक्स्ट दो का स्क्वायर करके ऐड करके तीसरी संख्या हो गई है, फिर स्क्वायर का ऐड करके चौथी संख्या और फिर स्क्वायर का ऐड करके क्वेश्चन मार्क की वैल्यू प्राप्त हो जाएगी, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट है, इस टाइप से भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। ये है क्वेश्चन, Select the shape that will be follow in the following figure series. ठीक है, ये जो क्वेश्चन मार्क की जगह पर कौन सा शेप इन इन इनमें से आएगा। ठीक है, क्वेश्चन मार्क की जो वैल्यू है वहाँ पर कौन सा शेप आएगा। ठीक है, तो इस टाइप के क्वेश्चन पे पहले आप देखेंगे पहले ये किस टाइप से मूव कर रहा है। ठीक है, तो ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन पर मूव कर रहा है। आप इसका पहले बेस यहाँ पर था, बेस वहाँ पर चला गया, फिर नेक्स्ट में फिर इस टाइप से एक एक डायरेक्शन पर ये मूव कर गया है। ठीक है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन पर ये मूव कर रहा है। ठीक है, ये तो क्लियर हो गया, लेकिन इसके अंदर का भी एक वर्ड भी दिया हुआ है, उसको भी आपको ध्यान से देखना है। ठीक है, पहले सिक्स दिया हुआ, उसके बाद थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स के बाद two one six, two one six यानी दो सौ सोलह। तो इसमें मान लो पहले में छः दिया है, छः का की पावर एक है। ठीक है, जो थर्टी सिक्स है उस छः की पावर दो लिखेंगे तो आप थर्टी सिक्स हो जाएगा। दो सौ सोलह कैसे आएगा, छः की पावर क्या करेंगे आप, छः की पावर करेंगे तीन, तो दो सौ सोलह आ जाएगा। इसी प्रकार से नेक्स्ट जो वर्ड आएगा, नेक्स्ट जो फिगर आएगा उस पर होगा छः की पावर चार। तो छः की पावर चार की वैल्यू कितनी होती है फ्रेंड्स, अगर आप इसका कैलकुलेशन करेंगे तो छः की पावर चार की जो वैल्यू होती है वो बारह सौ छियानवे होती है। तो बारह सौ छियानवे नेक्स्ट फिगर पे होना चाहिए। ठीक है, एक ये और एक बार इससे ये फिगर एक डायरेक्शन घूम जाना चाहिए, यानी बेस इसका इस टाइप से हो जाना चाहिए। ठीक है, ये बेस फिर से घूम के वहीं पर आ जाएगा, जैसे कि ये एक बार घूमेगा तो इसका बेस नीचे की साइड पे आ जाएगा। ठीक है, इसका ये बेस ऊपर चला गया। ठीक है, फिर ये अगर ऊपर है तो इसका भी नीचे हो जाना चाहिए, तो इसका नीचे हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा। बारह सौ उनहत्तर ये तो आएगा ही नहीं क्योंकि बारह सौ छियानवे आना ही चाहिए उसके बीच में। ठीक है, बारह सौ छियानवे इस फिगर पर है लेकिन इसका बेस उल्टा है क्योंकि ये क्लॉक वाइज पे घूम रहा है, जबकि ये एंटी क्लॉक वाइज पे घूमा हुआ है, तो ये भी रॉन्ग आंसर हो जाएगा। और ये ग्यारह सौ छियासठ है तो ये तो वैसे ही कट हो गया। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो गया। ठीक है, क्लियर। इस टाइप के और भी क्वेश्चन मैं दो चार करवा दूंगा, ठीक है, एग्जाम में पूछे जाएंगे। ओके, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन नंबर टेन है। If four is related to sixty four, five is related to hundred, similar seven is related to how. मतलब जो सात है वो किससे रिलेटेड होगा। ठीक है, जिस प्रकार से चार का रिलेशन चौंसठ से है, चार का जो संबंध है वो चौंसठ से है, पांच का जो संबंध सौ से है, उसी प्रकार सा का सात का संबंध निम्नलिखित में से किन से होगा, किस अंक से होगा, किस संख्या से होगा। ठीक है, तो चार को चौंसठ कैसे लिखा गया है? तो चार को चौंसठ लिखना तो मुश्किल है, चार का स्क्वायर करें फिर इसमें चार से मल्टीप्लाई करें, ठीक है, तो चौंसठ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? चार का चार, तीन बार चार चार का गुणा करेंगे तो चौंसठ हो जाएगा, जबकि तीन बार पाँच पाँच का गुणा करेंगे तो सौ नहीं होगा, एक सौ पच्चीस हो जाएगा, वो सौ लिखा है। तो इसको कैसे लिखा गया है? पाँच का स्क्वायर लिखा गया है इंटू फोर किया गया है, ठीक है। पच्चीस, पाँच का स्क्वायर करोगे पच्चीस और उसको चार से मल्टीप्लाई करोगे तो हंड्रेड आ जाएगा, ठीक है। पच्चीस into four equal to hundred, ठीक है। इसी प्रकार से सात का आप स्क्वायर करें और इसमें क्या करें, चार से मल्टीप्लाई करें, तो जो भी ऑप्शन है करेक्ट उसकी वैल्यू आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो सात का स्क्वायर फोर्टी नाइन इंटू फोर, इसको आप सॉल्व करेंगे तो मान लो कि ये फिफ्टी है, ठीक है, फिफ्टी को चार बार आप गुणा करेंगे तो दो सौ आएगा, दो सौ में ये चार घटा देंगे, ठीक है, क्योंकि हमने एक एक बढ़ाया है सब में, तो वन नाइन्टी सिक्स इस टाइप से सिंपल जल्दी से कैलकुलेशन किए जाते हैं, ठीक है। उससे जैसे उनचास है तो उसको नेक्स्ट जो राउंड फिगर है उसको मान लिया और उस पर फिर हमने उतने ही कम कर दिए, यानी चार कम कर दिए, दो सौ में चार कम करो वन नाइन्टी सिक्स इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी पे वन नाइन्टी सिक्स है, ठीक है। फ्रेंड्स आज का ये वीडियो इतना ही था, ठीक है। दस क्वेश्चन आप लोगों ने आज सॉल्व किए, ठीक है। इसी प्रकार से मैं आपको कुछ क्वेश्चन है दस पंद्रह बीस क्लासें करवाऊंगा, दो ढाई सौ क्वेश्चन हो जाएंगे, उसी में से आपके क्वेश्चन फंस भी जाएंगे एग्जाम में, ठीक है। आपको ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं, इतना टफ एग्जाम आप लोगों का नहीं पूछा जाएगा, रीजनिंग मैथ इतनी टफ नहीं आएगी kgmu के एग्जाम में, ठीक है। आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, किसी और चैनल पर भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सब कुछ एकदम क्लियर हो जाएगा अगर आप दस दस क्लासेस और देखेंगे, ठीक है। दस क्लासेस मैं मे बी एग्जाम्स के पहले तक करवा ही दूंगा। ओके फ्रेंड्स, आज का वीडियो इतना ही था, थोड़ा लंबा हो गया, कोई बात नहीं, अच्छे से देखें, समझें और एग्जाम में करेक्ट आंसर ही गेस करें। ओके फ्रेंड्स, आज की ये क्लास के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आप लोगों ने इतनी मेहनत से इतनी देर तक आप लोगों ने हमें टाइम दिया। Thank you. अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों पे शेयर कर दें। अगर फ्रेंड चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you for watching friends.